हेलो गाइस, आज वीडियो हम रिव्यू करने वाले हैं fair and handsome face wash versus Garnier men turbo bright face wash का। इस वीडियो में आपको बताऊंगा इन दोनों में कौन सा face wash ज़्यादा अच्छा है और इन दोनों में कौन सा face wash आपके चेहरे को गोरा बनाएगा और किस स्किन टाइप को कौन सा face wash यूज़ करना चाहिए। आज इन दोनों ही face wash के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइज आप देख सकते हैं ये मेरे पास आज दो काफ़ी पॉपुलर face wash हैं। एक है मेरे पास fair and handsome face wash और दूसरा है Garnier men turbo bright dual action face wash. तो सबसे पहले हम इन दोनों ही face wash के प्राइस की बात कर लेते हैं। Fair and handsome face wash का 50 ग्राम का पैक आपको मिल जाएगा नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। वहीं Garnier men turbo bright face wash का 50 ग्राम का पैक आपको मिलने वाला है वन वन ज़ीरो रुपीज़ में। Guys Garnier men turbo bright face wash आपको थोड़ा महंगा पड़ने वाला है compare to fair and handsome face wash. And guys अब बात कर लेते हैं इन दोनों face wash के बेनिफिट्स की। Guys fair and handsome face wash को यूज़ करने से तीन तरह के बेनिफिट होते हैं। एक तो एक आपके फेस से धूल मिट्टी और गंदगी को बहुत अच्छी तरीके से रिमूव कर देता है और आपको ब्राइटर लुक देता है। और साथ ही आप देख सकते हैं ये face wash कूलिंग फ्रेशनेस भी देता है। मतलब कि जैसे ही हम इस face wash से face wash करते हैं तो इस face wash से face wash करने के बाद हम खुद को काफ़ी ज़्यादा फ्रेश फील करने लगते हैं। बात करें Garnier men turbo bright face wash के बेनिफिट्स की। Guys Garnier men turbo bright face wash भी चेहरे से धूल मिट्टी और गंदगी को बहुत अच्छे तरीके से साफ कर देता है और साथ ही स्किन की भी बहुत ही अच्छे से डीप क्लीनिंग करता है। और आप देख सकते हैं ये face wash सैलिसिलिक एक्टिव और विटामिन सी के साथ में आता है, जिसकी हेल्प से आपकी स्किन से डेड स्किन सेल्स को रिमूव करेगा और आपकी स्किन से डलनेस को रिड्यूस कर आपकी स्किन को काफ़ी ज़्यादा ग्लो देने में हेल्प करेगा। तो चलिए जब मैं आपको इन दोनों face wash की फॉर्म भी दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं fair and handsome face wash white colour की फॉर्म के साथ में आता है, जबकि Garnier men turbo bright face wash black colour की चारकोल टाइप फॉर्म के साथ में आता है। Guys Garnier men turbo bright face wash की मुझे एक अच्छी बात ये लगी, इस face wash को हमें क्वांटिटी में काफ़ी कम लेना पड़ता है और उससे हमारे फेस को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर देता है, जबकि fair and handsome face wash को हमें क्वांटिटी में थोड़ा ज़्यादा लेना पड़ता है, तभी हमारे फेस को अच्छे से क्लीन कर पाता है। एंड गाइस अब बात कर लेते हैं कि आपको इन दोनों में कौन सा face wash यूज़ करना चाहिए। गाइस अगर आपकी ड्राई स्किन है तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि आपको fair and handsome face wash use करना चाहिए। लेकिन अगर आपकी नॉर्मल टू ऑयली स्किन है और आप काफ़ी ज़्यादा इंस्टेंट ब्राइटनेस पाना चाहते हो तो आपको Garnier men turbo bright face wash use करना चाहिए। Garnier men turbo bright face wash instant brightness के मामले में fair and handsome face wash से काफ़ी अच्छा है। और साथ ही Garnier men turbo bright face wash face से कुछ आवर्स तक ऑयल को भी बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल कर लेता है, जबकि fair and handsome face wash face से इतने अच्छे से ऑयल को कंट्रोल नहीं कर पाता है। और गाइस ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैं इन दोनों ही face wash को यूज़ कर चुका हूँ, उसके बाद ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। सो गाइस यही था इस fair and handsome face wash versus Garnier men turbo bright face wash का कंप्लीट रिव्यू। आप इन दोनों में कौन सा face wash यूज़ करते हो और आपको इन दोनों में कौन सा face wash ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे comment करके ज़रूर बताइए। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने का हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।